ओम शांती अपने मन मुद्धी को बाहर से संबुरन एकाक्र कर लीचे स्वेम को सौमान दें मैं मास्टर ब्रम्मा हूँ संगम युके प्रभु मिलन की बेला पर स्वयम भगवान ने मुझ आत्म को आधी पिता ब्रम्मा बाबा के मुख कमल से पैदा किया है आधी पिता पूरे स्रिष्टी के साकारी पिता और लौकिक पिता ब्रम्मा बाबा उनकी पालन में पलने वाली मैं भाग्यशाली आत्मा मास्टर ब्रम्मा हूं स्वेम को इस संसार से उपर ले जाएं स्वेम को देखें फरिष्टा ड्रेस में उपर की ओर उड़ते हुए उड़ते उड़ते अधी की दूर मैं फरिष्टा मास्टर ब्रम्मा जा पहुँचा ब्रम्मा पूरी में ब्रम्मा बाबा से मिलन मनाने ब्रम्मा पूरी एक अवरत अलौक एक दिव्य आभा से भरपूर है जारों और यहां पर अलौक एक दिव्य आभा बिखरी हुई है मैं मैं मास्टर ब्रम्मा एक एक कदम आगे की ओर बढ़ा रहा हूं मन ही मन अपने पिदाश्री जी का इंतजार है सामने से बाही पसारे हुए मेरी ओर वो चलके आ रहे हैं मेरे आदी पिता ब्रम्मा बाबा मैं मास्टर ब्रम्मा बाबा की गूदी में समा गया मीठे बाबा आप से बिचुड़े हुए कई सदियां बीठ गई आपके बिना मेरे मन को जैन नहीं आ रहा था मेरे प्यारे पिता ब्रम्मा बाबा आपने शुब बाबा को स्वें में समा लिया है बाबा आप दोनों कमबाइंड है अब मैं मास्टर ब्रम्मा आपके लक्षे कदम पर हर कदम चलना सीख गया हूं मेरे नैनों में भी हमेशा शुब बाबा समाई रहते हैं ब्रम्मा बाबा बाब दादा आप जैसा पहले आप ये गुण मैंने भी सीख लिया है मीठे बाबा मैंने अनुभव किया है कि दूसरों को उमंग उत्सहा देखकर आगे बढ़ाने से स्वयम को कितना सुकून मिलता है हर एक आत्मा की विशेश्टाओं को देखकर उनको कारें में लगाना ये विशेश्टा भी मैंने आप से सिखी है जिससे ये इश्वरिया कार्या सहजता से संपन हो रहा है मेरे पिता का इश्वरिया येंग्य का सेवा का कार्या चाहे कोई भी आत्मा गरे मेरे बाप का कार्या निर्विघन होना चाहिए सब ही आगे बढ़े इसने किया किसने भी किया मेरे बाप का कार्या तो हो गया ना मेरे चित में हमेशा बेहद की भावना समाई रहती है मैं मास्टर ब्रम्ह प्यारी बाबा मैं आप को पूरा पूरा फालो कर रहा हूं आप मुर्ली में कहते हो सन शोस फादर हाँ बाबा मैं आपका ऐसा ही अनन्यारतन हूं मीठी बाबा आज मुझे ऐसा वरदान दें कि मैं मास्टर ब्रम्ह आपको संसार के आगे प्रत्यक्ष कर दूं मुझे देख सारी आत्मई सोचें कि इनको ऐसा किस ने बना दिया प्यारी बाबा मेरी तो बस यही जाना है बाबा ने मेरी बाते सुनकर अपना हाथ वरदानों भरा मेरे सिर पे रख दिया और मैं मास्टर ब्रम्हा स्वेंगो बहुत शक्तिशाली महसूस कर रहा हूं शक्रिया मिठे बाबा आपका बार बार शक्रिया है अब मैं फरिष्टा वापिस स्रिष्टी साकार स्रिष्टी में वापिस आ गया साकार देह में मैंने जैसे ही प्रवेश किया मेरे साकार देह में एक प्रकमपन सा एक अनरजी महसूस होने लगे और मनरजी इस घर में कोने कोने तक फैल गई इस घर में रहने वाली सभी आत्मों के मस्तक पर वो एनरजी टच हो रही है और सभी बहुत शान्त हो गए हैं ओम शान्ती ओम प्रकमपन सा एक अनरजी आत्च हो एक इस फए हैं झाली झाली